हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Suraj Sir. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ का ही एक टॉपिक एलिमिनेशन मेथड, जो कि हमारे chapter linear equation and two variable का एक मेथड है। यानी linear equation and two variable को जब हम सॉल्व करने जाते हैं तो हमारे पास चार ऑप्शंस होता है, या तो ग्राफिकल मेथड, या तो सबस्टिट्यूशन मेथड, या तो एलिमिनेशन मेथड, या फिर जो हम पढ़ने वाले हैं अगले वीडियो में that is cross multiplication method. इन चारों मेथड में से आप किसी एक मेथड से इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन उसमें से सबसे बेस्ट मेथड यानी सबसे बेहतर मेथड जो ईजी भी है, जो मुझे लगता है, दैट इज़ एलिमिनेशन मेथड। तो अगर आप एलिमिनेशन मेथड को अच्छे से समझना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, अपना प्यार दें। आगे बढ़ते हैं। एलिमिनेशन और सबस्टिट्यूशन में क्या अंतर होता है ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया था सबस्टिट्यूशन मेथड में। अगर आपने नहीं पढ़ा है सबस्टिट्यूशन मेथड तो ऊपर जाइए, आई बटन पर क्लिक करिए और जाकर सबस्टिट्यूशन मेथड को पढ़ सकते हैं आप। आगे बढ़ते हैं तो ए बी सी डी और ई, सपोज करिए ये पांच लड़के कहीं पे गेम खेल रहे हैं। गेम खेलते समय अगर हम कह रहे हैं कि ई को सबस्टिट्यूट कर देना है, यानी ई नाम के लड़के को सबस्टिट्यूट करना है। सबस्टिट्यूट मतलब क्या हो गया कि ई हटेगा वहां से और उसके जगह कोई और आएगा, तो इसको बोलेंगे हम लोग सबस्टिट्यूशन। सबस्टिट्यूट मतलब ये नहीं कि ई को हटा दिया और चार बच्चे से ही गेम खिलवा लेंगे, ई को हटाना है उसके जगह किसी और को लाना है, दिस इज कॉल्ड सबस्टिट्यूशन। लेकिन एलिमिनेशन का मतलब क्या होता है, एलिमिनेट करना मतलब क्या होता है कि आपने ई को हटाया और फाइनली ई हट गया और इसके जगह फिर कोई दूसरा नहीं आएगा, अब चार बच्चे ही बचेंगे और वही चार खेलेंगे गेम। तो दिस इज कॉल्ड एलिमिनेशन। अब जरा डिटेल में समझते हैं एलिमिनेशन मेथड को, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फिलहाल हमने दो यहाँ पे इक्वेशंस यानी पेयर ऑफ linear equation लिखा है, that is two x plus five y is equal to one और दूसरा है हमारा four x plus six y is equal to six. दो इक्वेशंस था हमारा। इन दोनों इक्वेशंस को अब हम सॉल्व करने वाले हैं, यानी एक्स और वाई का वैल्यू निकालने वाले हैं। किस मेथड का यूज़ करके, तो एलिमिनेशन मेथड का यूज़ करके। तो एलिमिनेशन मेथड में सबसे पहले तो ये डिसाइड करना आपका काम है कि आप एक्स को कैंसिल करना चाहते हैं, मतलब एक्स को एक्स के साथ काटना चाहते हैं या वाई को ही एलिमिनेट करना चाहते हैं। आप किसको एलिमिनेट करना चाहते हैं? अगर आप एक्स को एलिमिनेट करना चाहते हैं तो दोनों ही इक्वेशंस में एक्स के आगे के कोफिशिएंट को इक्वल बनाना पड़ेगा। अगर आप y को एलिमिनेट करना चाहते हैं तो y के आगे के कोफिशिएंट को दोनों को इक्वल बनाना पड़ेगा। तो फिलहाल हम लोग x को ही एलिमिनेट करने के बारे में शुरू करते हैं। तो फिलहाल देखिए हमारे ऊपर वाले इक्वेशन में टू एक्स है और नीचे वाले इक्वेशन में फोर एक्स है। अगर ऊपर वाले इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो ये पहला एलिमेंट हमारा हो जाएगा फोर एक्स, और जैसे ही ये फोर एक्स होगा तो इसके इक्वल हो गया, तो हम आगे का प्रोसेस कर सकते हैं। तो हम दोनों को इक्वल करना था हम लोग को, हमने पहले वाले इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई किया और दूसरे वाले जो इक्वेशन है इसको हमने वन से मल्टीप्लाई कर दिया है, क्योंकि इसमें दूसरे किसी से मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं थी। ये ऑलरेडी फोर एक्स है और ऊपर को टू से मल्टीप्लाई करते के साथ ये भी फोर एक्स हो गया। अब चलिए मल्टीप्लाई करने के बाद ये पूरा इक्वेशन क्या हो जाएगा, मतलब टू से सिर्फ इसको मल्टीप्लाई नहीं करना है, सबको मल्टीप्लाई करना है। तो बताइए क्या हो जाएगा, ये four x plus five two jar ten y is equal to two one jar two. Second है हमारा फोर एक्स इंटू वन, तो हो गया four x plus six y is equal to six, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करने से कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अब जरा ध्यान देंगे कि यहाँ पे फोर एक्स के आगे में कौन सा साइन है, प्लस, कुछ नहीं है मतलब प्लस है। यहाँ भी फोर एक्स के आगे में कौन सा साइन है, प्लस है। यानी जब दोनों का साइन सेम रहे, मतलब जिस दोनों का आप एलिमिनेट करने जा रहे हैं, जिस दोनों का आपने इक्वल बनाया है, उस दोनों के आगे का साइन अगर अलग-अलग है तब तो अलग प्रोसेस यूज करेंगे, जो हम अभी अगले क्वेश्चन में आपको समझाएंगे। लेकिन अगर दोनों का साइन सेम है, यानी दोनों के आगे प्लस है या दोनों के आगे क्या है, माइनस है, तो हम लोग को एक एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा यहाँ पे, क्या, तो साइन चेंज करना पड़ेगा। हम लोगों को यहाँ पे जितने भी साइंस है उनका जस्ट अपोजिट साइन नीचे यूज करना होगा। यहाँ पे क्या है, प्लस, तो क्या लेंगे, माइनस। यहाँ पे प्लस तो यहाँ क्या लेंगे, माइनस। यहाँ पे प्लस तो यहाँ भी क्या लेंगे, माइनस। यानी साइन चेंज करना पड़ेगा। कब, जब दोनों के आगे साइन सेम रहे तब। तो देखिए यहाँ पे अब four x minus four x, four x में से अगर फोर एक्स को माइनस कर देंगे तो आंसर क्या आएगा, जीरो। तो इसको जीरो न लिखकर सीधा कैंसिल कर देते हैं, यानी फोर एक्स से फोर एक्स क्या हो गया, कैंसिल। लेकिन अगला में टेन वाई यानी कि प्लस टेन वाई में से माइनस करना है किसको, सिक्स वाई को। मतलब ये प्लस आपका आपके किसी काम का नहीं है, इस प्लस के जगह अब कौन सा आ गया, माइनस। यानी हम प्लस का यूज नहीं करेंगे, अब हम माइनस का यूज करेंगे। यानी ten y minus six y, तो कितना बच रहा है, four y is equal to two minus six, तो टू में से माइनस सिक्स करेंगे तो माइनस फोर आएगा। तो y is equal to कर देते हैं minus four by four, cancel करते हैं तो y is equal to क्या आया हमारा, माइनस वन। देखें कितना इजी तरीके से y का आंसर निकल गया हमारा। और y का वैल्यू अगर दोनों में से किसी एक इक्वेशन में पुट कर देंगे तो x का आंसर भी निकल जाएगा। पहला इक्वेशन ही लिख लेते हैं यहाँ पे, क्या है हमारा पहला equation, two x plus five y is equal to one. तो अब y का वैल्यू यहाँ पुट कर देते हैं, two x plus five into y की जगह minus one is equal to one, तो two x is equal to one, ये माइनस फाइव इधर जाएगा तो प्लस फाइव हो गया, यानी कि x is equal to six by two यानी कि थ्री, यानी x is equal to three और y is equal to minus one हमारा आंसर आ चुका है। अब जरा एक अलग और इक्वेशन का यूज़ करके हम लोग एलिमिनेशन मेथड को समझने का कोशिश करते हैं। मतलब क्या हो अगर दोनों का साइन ऑलरेडी अलग अलग दिया रहे तो हम इन कुछ इक्वेशंस को कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन हम अभी लेने वाले हैं, क्या, जैसे two x plus three y is equal to five. पहला इक्वेशन लिया हमने two x plus three y is equal to five. दूसरा इक्वेशन लेते हैं हम लोग four x minus four y is equal to six. Four x minus four y is equal to six. अब दोनों ही इक्वेशन में इस बार, यानी जो सेकंड क्वेश्चन हम बना रहे हैं, इस बार हम x को इक्वल नहीं, हम y को इक्वल करने का प्लान करते हैं। यानी इस बार हमको y को एलिमिनेट करना है। तो y को अगर इक्वल करना चाहते हैं तो सोचना पड़ेगा कि ऊपर कितने से मल्टीप्लाई करें और नीचे कितने से मल्टीप्लाई करें ताकि दोनों इक्वल हो जाए। अगर ऊपर फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व हो जाएगा और नीचे थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व हो जाएगा, यानी दोनों हमारा इक्वल हो जाने वाला है। यानी यूँ समझे ना कि इसका जस्ट अपोजिट से ऊपर, यानी थ्री ऊपर में है तो थ्री से नीचे मल्टीप्लाई कर दें और फोर नीचे है तो फोर से ऊपर मल्टीप्लाई कर दें, दोनों इक्वल हो जाएगा। तो क्लियर है, ऊपर हम फोर से मल्टीप्लाई करने वाले हैं, नीचे थ्री से मल्टीप्लाई करने वाले हैं, ताकि हमारा वाई वाला टर्म इक्वल हो जाए। क्या हो जाएगा इक्वेशन, जरा देखिए, मल्टीप्लाई करेंगे सबको फोर से, फोर टू ज़ार eight x plus four three ज़ार twelve y is equal to five four ज़ार ट्वेंटी। ये इक्वेशन हमारा वन रहा। अब इक्वेशन टू क्या है हमारा, जरा वो देखते हैं। फोर एक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर थ्री ज़ार twelve x minus twelve y is equal to six three ज़ार एटीन। ये इक्वेशन हमारा सेकेंड हो गया। अब जरा फर्स्ट इक्वेशन को और सेकेंड इक्वेशन को दोनों को ध्यान से देखिए। क्या y को एलिमिनेट करना चाहते हैं हम? तो हाँ, y को ही एलिमिनेट करना चाहते हैं, इसलिए हमने y को इक्वल बनाया। क्या दोनों का साइन सेम है? तो नहीं, यहाँ पे एक का साइन ऑलरेडी प्लस है और एक का साइन ऑलरेडी क्या है, माइनस है। तो जब अल्टरनेटिव साइन ऑलरेडी यहाँ पे प्रेजेंट हो इक्वल वाले नंबर के आगे में, तो हम लोग को साइन चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्ट इस दोनों को कैंसिल कर सकते हैं। यानी twelve y minus twelve y cancel हो गया। अब जरा इधर साइड ऐड कर देते हैं, एट एक्स प्लस, इसके आगे कुछ नहीं तो प्लस ही है ना, eight x plus twelve y, तो एट प्लस ट्वेल्व कितना होगा, twenty x is equal to twenty और प्लस एटीन, तो ये हो गया हमारा थर्टी एट। तो एक्स इज इक्वल टू हो गया thirty eight by twenty. Solve कर लेंगे, इसको कट कर लेंगे, यहाँ से एक्स का आंसर आ गया और एक्स का वैल्यू फिर दोनों में से किसी एक इक्वेशन में पुट करेंगे तो y का आंसर भी हमारा निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप एलिमिनेशन मेथड का क्वेश्चंस को बहुत ईजी तरीके से बना सकते हैं। अब हम लोग कुछ वीवीआई यानी कि कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो थोड़ा सा टेढ़ा क्वेश्चन हो सकता है। अब टेढ़ा क्वेश्चन बनता कैसे है, तो वैसे क्वेश्चंस को हम अभी वीवीआई में डिस्कस करने वाले हैं जिनमें वेरिएबल्स, वेरिएबल्स डिनोमिनेटर में हो। अब जैसे देखिए इन क्वेश्चंस को अभी मैं कैसे बताता हूँ।
हाँ बच्चों, तो कुछ स्पेशल टाइप्स के क्वेश्चंस ये हैं आपके, और भी कुछ क्वेश्चंस को भी और बताने वाला हूँ आपको। तो यहाँ पे आप देखिए पेयर ऑफ linear equation दिया हुआ है, और यहाँ पे पेयर ऑफ linear equation में एक खास बात है कि यहाँ पे वेरिएबल कहाँ चला आया है, डिनोमिनेटर में। वेरिएबल अगर ऊपर है और तब फ्रैक्शन में है तो कोई दिक्कत नहीं है, एलसीएम लेंगे बना लेंगे क्वेश्चन को। लेकिन जैसे ही वेरिएबल कहाँ चला है, नीचे डिनोमिनेटर में चला है, तो वैसे क्वेश्चंस को बनाने से पहले, एलसीएम लेने से पहले एक छोटा सा काम करना पड़ेगा हमको। क्या? तो आप पहले ये देखिए कि ये जो वेरिएबल नीचे आया है आपकी इक्वेशन में, पहले वाले में और सेकंड वाले में, इसमें कौन सा वेरिएबल नीचे आया है, एक्स भी नीचे आ गया है और वाई भी नीचे आ गया है। और दोनों इक्वेशंस को जरा ध्यान से देखिए कि क्या कॉमन है दोनों में। तो वन बाई टू एक्स यहाँ पे है, तो क्या यहाँ पे वन बाई टू एक्स है? नहीं। लेकिन वन बाई एक्स यहाँ पे है तो यहाँ भी वन बाई एक्स है, तो वन बाई एक्स को ही हम कुछ मान लेंगे। हम मान लेंगे कि let one by x is equal to u, one by x को हम यू मान लेंगे, और वन बाई वाई, यहाँ पे भी वन बाई वाई है और यहाँ पे भी वन बाई वाई है, वन बाई वाई को हम भी मान लेंगे। यानी हमने वन बाई एक्स को यू मान लिया और वन बाई वाई को हमने भी मान लिया। तो अब हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा, वन बाई एक्स के जगह अब हम यू लिखेंगे, तो हमारा इक्वेशन हो गया you by, denominator में क्या था, टू था, तो u by two plus v by three is equal to two. ये हमारा पहला इक्वेशन है। अब जरा इसके एलसीएम भी ले ही लेते हैं, थ्री टू ज़ार सिक्स, टू थ्री ज़ार सिक्स, तो थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री यू हो जाएगा, प्लस थ्री टू ज़ार तो two v is equal to two, two को मल्टीप्लाई कर देते हैं इधर साइड, तो इक्वेशन आ गया हमारा three u plus two v is equal to six two ज़ार ट्वेल्व। ये अब हमारा इक्वेशन वन है। अब जरा सेकंड वाले इक्वेशन को भी सही कर लेते हैं। यहाँ भी वन बाई एक्स को यू और वन बाई वाई को हम भी मान लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा you by three, ये इक्वेशन क्या हो जाएगा, u by three plus v by two is equal to thirteen by six. फिर सीधे साइड एलसीएम ले लेते हैं, थ्री टू ज़ार सिक्स हो गया हमारा एलसीएम। अब थ्री टू ज़ार सिक्स तो two u, two three ज़ार सिक्स तो three v is equal to thirteen by six, यहाँ सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया तो two u plus three v is equal to thirteen. ये दो इक्वेशंस आ गया। अब इन दोनों इक्वेशंस को हम लोगों को सॉल्व करना पड़ेगा, तो एलिमिनेशन मेथड ही लगा लेते हैं, इजी मेथड है हमारा। तो थ्री you equation क्या है आपका, three u plus two v is equal to twelve, ये पहला इक्वेशन था, और सेकेंड था two u plus three v is equal to thirteen. अब इसमें हम लोग यू को काटना चाहते हैं या वी को काटना चाहते हैं, चलिए यू को ही काट देते हैं। यू को अगर काटना चाहते हैं तो दोनों को इक्वल बनाना पड़ेगा, तो ऊपर मल्टीप्लाई कर देते हैं टू से ताकि ये सिक्स बन जाए, और नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं थ्री से ताकि ये भी क्या बन जाए, सिक्स बन जाए। अब चलिए टू से सबको मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो six u plus four v is equal to twelve two ज़ार ट्वेंटी फोर। थ्री से सबको मल्टीप्लाई करते हैं, six u plus nine v is equal to thirteen three ज़ार थर्टी नाइन।
साइन चेंज करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि दोनों के ही आगे में सेम साइन है, यानी प्लस प्लस है। तो साइन चेंज करेंगे, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस। अब जरा बताइए, सिक्स में से सिक्स कैंसिल होगा तो ज़ीरो आएगा, तो यानी यू को हम डायरेक्ट कैंसिल आउट कर देते हैं। अब फोर भी में से अगर नाइन भी घटाया जाए तो क्या आंसर बचेगा? माइनस फाइव भी। यहाँ पे प्लस फोर भी माइनस नाइन भी, तो प्लस फोर में से अगर नाइन घटाएंगे तो माइनस फाइव भी ही बचेगा। और इधर side twenty four minus thirty nine करना है, यानी ट्वेंटी फोर में से माइनस करना है किसको? थर्टी नाइन को। तो अगर ट्वेंटी फोर में से हम थर्टी नाइन को माइनस करेंगे तो आंसर हमारा माइनस फिफ्टीन आएगा। अब यहाँ पे माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो v is equal to कितना? फिफ्टीन बाई फाइव। अब इसको भी कैंसिल कर देते हैं, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, तो v is equal to कितना आ गया? थ्री आ गया। अब जब v निकल चुका है तो u निकालना पड़ेगा। अब u के लिए ऊपर में से दोनों में से किसी एक इक्वेशन का यूज़ कर लेते हैं। चलिए ऊपर वाले इक्वेशन का ही यूज़ कर लेते हैं। क्या है हमारा? Three u plus two v is equal to twelve. तो three u plus two into v की जगह थ्री डाल देते हैं, हमारा v का आंसर थ्री आया है, इज इक्वल टू ट्वेल्व। तो three u is equal to twelve minus three two ज़ार सिक्स, यानी कि u is equal to six by three को नीचे ले आते हैं। कितना आंसर आंसर आया? टू आंसर आ गया आपका। तो u और v निकल चुका है, तो क्या क्वेश्चन बन गया हमारा? नहीं, क्वेश्चन अभी नहीं बना है, क्योंकि हम लोग को u और v का आंसर नहीं निकालना था, हम लोग को x और y का आंसर निकालना था। तो अब वापस आते हैं कि हमने क्या माना था शुरू में। तो हमने u किसको माना था? वन बाई एक्स को। हमने v किसको माना था? वन बाई वाई को। तो चलिए u के जगह डाल दीजिए वैल्यू टू, तो टू इज इक्वल टू कितना? वन बाई एक्स। इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन मान लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो x का आंसर आ जाएगा वन बाई टू। उसी तरीके से v के जगह हम लोग थ्री पुट कर देते हैं, तो three is equal to one by y. फिर से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो y is equal to कितना आ जाएगा? वन बाई थ्री। तो इस तरीके से आप x का और y का आंसर निकाल सकते हैं। यानी पहले प्रोसेस में आपको तो पहले आपका जो इक्वेशन है उसको सही बनाना पड़ेगा, और इक्वेशन अगर आपका सही बन गया तो फिर उस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए आपको वही मेथड यूज़ करना पड़ेगा, एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन जो आप यूज़ करना चाहें। मैंने यूज़ किया यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड और वही मुझे अच्छा लगता है, तो आगे भी मैं एलिमिनेशन मेथड ही यूज़ करके दिखाता रहूँगा आपको। ठीक है, तो अगले वीडियो में मैं कुछ और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आऊँगा, जैसे इससे भी थोड़ा सा कम्प्लेक्स linear equation का ही और भी थोड़ा टफ क्वेश्चंस कैसे बनता है वो अगले वीडियो में आपको बताता हूँ। तब तक आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और अगले वीडियो का इंतज़ार करिए। Thank you.